हेलो दोस्तों, मैं हूं राम गोविंद प्रजापति। आप सब लोगों का मेरे Latest Gyan यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत सा स्वागत है। आज दोस्तों है 5 सितंबर 2024। आज शुभ घड़ी बेला पर 4 सितंबर 2024 को, अर्थात कल, आखिरकार मेरे मन में जो चल रहा था, मैं एक छोटी गाड़ी लेने के लिए सोच रहा था, तो कल आखिर डिलीवरी हो ही गई। ये आपके सामने खड़ी है मारुति का सबसे छोटा प्रोडक्ट, जिसका नाम है Alto K10 VXi plus model, जो मैंने कई सालों से सोच के रखा था कि मेरे पास आर्टिका है, तो आर्टिका हर जगह लेकर के जाना आना थोड़ा सा असहज लगता था, मार्केट वार्केट में घूमना निकलना भीड़ भाड़ में। तो मैंने उस हिसाब से पर्सनल चढ़ने के हिसाब से इस गाड़ी को प्रीफर किया है और आपके सामने ये खड़ी है वाइट कलर में। आप लोग देख सकते हैं कितनी खूबसूरत लग रही है मारुति की ये न्यू मॉडल Alto K10। तो इसी के बारे में आप लोगों को आज review करूंगा, बताऊंगा कि आखिरकार ये किस तरह से है, कैसा लग रहा है और आप लोगों को इसको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। दोस्तों ये आप लोग देख सकते हैं कि इसके सामने से मैं शुरू करता हूँ। ये इस यहाँ का देखिए, इसका ग्रिल है, फ्रंट ग्रिल है दोस्तों, हनी शेप में दिया हुआ है, खूब लंबा चौड़ा दिया है, बड़ा सा। इसके बीच में आप लोग देख रहे हैं कि ये नंबर प्लेट लगाने के लिए दिया हुआ है, खूबसूरत लग रही है। ये दोनों तरफ हैलोजन का लैंप दिया हुआ है, बल्ब दिया हुआ है, बढ़िया बड़े शेप आकार में है। उधर का भी आप लोग देखते हैं, देख सकते हैं। और बीच में सुजुकी का लोगो यस लिखा हुआ है। और ये मैं एसेसरीज के अंतर्गत लगवाया हूँ, फ्रंट गार्निश है ये, और ये खूबसूरत लग रही है, आप लोग देख सकते हैं। तो ये गाड़ी आगे से काफ़ी अच्छा खूबसूरत लगती है। और इसके जैसे ही इधर आप लोग बढ़ते हैं तो इधर वाइपर दिया हुआ है, ये देखिए दो वाइपर दिया हुआ है। और यहाँ पे साफ़ करने के लिए बहुत अच्छा, और यहाँ पानी निकालने के लिए यहाँ एक जगह दिया हुआ है जो दोनों तरफ ऐसे निकालेगा। और इसको हम ऐसे कर देते हैं। और इसके बाद इधर आप लोग देख सकते हैं एंटीना दिया हुआ है, VXi plus model है चूँकि। और इधर में ये ORVM दिया हुआ है दोस्तों, इसमें ब्लैक ही आती है और इसको अंदर से आप एडजस्ट कर सकते हैं, इधर से दिया हुआ है, दोनों तरफ ब्लैक कलर में ही आती है, चाहे इसमें कोई भी लेंगे। VXI में, VXi plus में ब्लैक में ही आती है। ये गेट, गेट का जो हैंडल है ये भी गाड़ी के वाइट कलर में है तो वाइट कलर में ही दिया हुआ है। और इसमें एसेसरीज का पार्ट है, साइड मोल्डिंग में इसको लगवाया हूँ। और इसकी जो टायर्स है, टायर्स तेरह इंच का आ, है और इसके ऊपर से एसेसरीज में ये लगा हुआ है, व्हील कवर है, काफ़ी बढ़िया है, हर जगह निकल जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। और इसके पीछे में हम लोग आकर के एक बार देखते हैं कि ये बहुत बड़ा सा लैंप दिया हुआ है, बैक बत्ती जिसको कहते हैं, और ये ब्रेक लगाते हैं तो जलती है, बहुत बढ़िया है। ये भी काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है, दोनों तरफ का देख रहे हैं, छोटी सी है, छोटी सी गाड़ी है, बीच में यस, और यहाँ पर दिया हुआ है आपका चाबी सी, ये की से ओपन हो जाएगी और इसको ओपन करके हम दिखा सकते हैं आप लोगों को। और बगल में लिखा हुआ है Alto k10 का बैजिंग। और ये यहाँ पर जो लगा हुआ है दोस्तों, ये बैक गार्निश में लगवाया हूँ, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। ये देखिए मैं ओपन करता हूँ इस तरह से, ये अंदर काफ़ी बूट दिया हुआ है 214 लीटर का। इसमें कोई भी अपना सामान कैरी कर सकते हैं, बैग इसमें रख सकते हैं। चार लोग बैठे हुए हैं तो चार लोग के हिसाब से पर्याप्त जगह दिया हुआ है। और इतना ही नहीं, ये जो सीट है दोस्तों, ये सीट फोल्ड हो जाता है। बहुत सारा सामान आपको ले जाना है तो इसको आप ऐसे गिरा सकते हैं, गिराने के बाद इसके ऊपर आप सामान खूब भर सकते हैं। इस हिसाब से भी ये काफ़ी बेटर है। तो इसको हम कर देते हैं इसे, इसके बाद इसको बंद कर दे रहे हैं। और यहाँ पर देख लीजिए <clears throat> ये लगा हुआ है आपका स्पॉइलर, वाइट स्पॉइलर मैं इसमें चॉइस किया था, लेकिन ब्लैक ब्लैक लगा दिया है। ब्लैक स्पॉइलर कैसा लग, लग रहा है आप लोग कमेंट में बताएंगे कि स्पॉइलर ये सूट कर रहा है कि मैं वाइट ही इसमें लगवाऊं। तो ये ब्लैक लगा दिया है, लेकिन इसके हिसाब से मैच कर रहा है। यहाँ पर जो शीशा दिया हुआ है ये भी ब्लैक दिख रहा है, तो इसके हिसाब से ये मैच कर रहा है। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि स्पॉइलर कैसा लग रहा है। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों ये आ, <clears throat> कैमरा दिया हुआ है, और ये जो कैमरा है निश्चित रूप से इस कैमरे को ड्रीम सीरीज के अंतर्गत फ्री में मिला हुआ है। ड्रीम सीरीज इस समय चल रही मारुति की, जिसमें आप लोग सिक्योरिटी सिस्टम और ये बैक कैमरा फ्री में पा सकते हैं। तो ये मेरे को मिला हुआ है। और इस तरह हम जाएंगे तो ये भाग इधर का आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत है। और वही टायर तेरह इंच का, ग्राउंड क्लियरेंस आप लोग देख सकते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ पैंसठ एम एम बताया जाता है इसका, काफ़ी बढ़िया है। इसमें आप आराम से हर जगह गाड़ी निकल जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। और ये सिल्वर कलर में साइड मोल्डिंग में लगवाया हूँ, ये भी का, काफ़ी बेहतरीन लग रही है। और ये देख लीजिए आप लोग, ये साइड जो है कि इंडिकेटर है दिया हुआ है। इस तरह से ये बाहर का आप लोगों को मैं दिखाया, थोड़ा सा चल करके अंदर में देख लेते हैं दोस्तों। अंदर में देख लीजिए आप लोग, यहाँ पे इसका जो है डिज़ाइन एक ही कलर में पूरा दिया हुआ है, लेकिन इसके बीच में ये जो दिया हुआ है सिल्वर फिनिशिंग दिया हुआ है, ये आपको एल एक्स आई में नहीं मिलती है, वी एक्स आई में भी नहीं मिलती है। ये टॉप मॉडल होने के नाते ये मिल रही है, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। और यहाँ बॉटल रखने के लिए होल्डर मिल जाता है, सामान कुछ कैरी कर सकते हैं। इसको ऐसे पकड़ के खोलने के लिए अच्छा है। यहाँ आपको ये स्पीकर मिल जाता है, टॉप मॉडल में चार स्पीकर मिल जाते हैं दोस्तों, और बढ़िया है, अच्छा आवाज़ करता है। इसके बाद यहाँ से O R V M adjust करने के लिए दिया हुआ है, ये देख सकते हैं। ओ आर वी एम आप यही हाथ से ही एडजस्ट कर सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। इसके बाद अंदर आप देख सकते हैं कि एसी वेंट दिया हुआ है और सिल्वर फिनिश में दिया हुआ है, काफ़ी खूबसूरत लग रही है ये। और यहाँ पे कुछ बटन नहीं लगा हुआ है। और यहाँ से आप लोग लाइट वो कर सकते हैं, लाइट एडजस्ट कर सकते हैं, लाइट का प्रकाश ये दिया हुआ है। और यहाँ ऐसे लगा सकते हैं, चाबी लगा दिया मैंने, आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ टंकी फुल करवाया हूँ कल, फुल दिखा रहा है, फुल गेज दिखा रहा है। इसमें ऊपर आपको किलोमीटर दिखाती है कि गाड़ी कितना किलोमीटर चल रही है, कितना किलोमीटर चल रही है गाड़ी, इस हिसाब से ये स्पीड दिखाता है। और ये नीचे वाला फ्यूल गेज है, फ्यूल दिखाएगा कितना भरा हुआ है, खाली है, क्या है। यह है इंडिकेटर बैटरी का दिखा रहा है, इंजन का और आपका सीट बेल्ट का रिमाइंडर सब तरह से दिया हुआ है। और सामने अच्छा लग रहा है ये। और ये स्क्रीन टच सिस्टम है दोस्तों, ये टॉप मॉडल में आ रही है, काफ़ी बेहतरीन है। और यहाँ एसी इवेंट अच्छी लग, ऊपर अच्छा सेटिंग कर दिया है, बेहतर लग रही है। सेलेरियो भी मैं देख रहा था, लेकिन ये सेलेरियो से बेटर लगती है। और छोटी गाड़ी मुझे लेना था इसलिए ये अच्छा है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि शीशा दिया हुआ है, इस शीशा को ये साइड शीशा जो होता है उसको आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। इसको आप दबाएंगे इस तरह से ऊपर नीचे होगा ऐसे, इसको भी ऐसे दबाएंगे तो ये खुल रहा है, देखिए बंद हो रहा है, ये खुल रहा है, बंद हो रहा है, यहाँ दिया हुआ है। और यहाँ आप लोग एसी का इवेंट दिया हुआ है, इसको चालू कर सकते हैं, इसको मोड़ मोड़ के घुमा सकते हैं, इसको एसी ऑन कर सकते हैं। काफ़ी बेहतरीन एसी दिया हुआ है ऐसे। और इस तरह से है दोस्तों, बहुत बहुत अच्छा है। यहाँ पर आपको ये मिल जाएगा बैक देखने के लिए शीशा, बहुत बेटर है। ये देखिए लाइट, नॉर्मल लाइट है दोनों तरफ। <clears throat> जिस तरह छोटी गाड़ी है उस हिसाब से बढ़िया है। यहाँ पे आपको दिया हुआ है ये मोबाइल वोबाइल रख सकते हैं, बॉटल रख सकते हैं। ये ब्रेक गियर है, गियर थोड़ा सा हल, हल्का लगता है, जब इसको लगाया जाए तो बहुत लूज टाइप का लगता है। गियर थोड़ा और बढ़िया रहता तो और आनंद आता। ये आपको हैंड ब्रेक है, इस तरह से ज़ोरदार सीट है, बढ़िया आरामदायक है। और पीछे का थोड़ा रियर सीट तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इतना जगह इसमें दिया है कि तीन लोग आराम से इसमें सफ़र कर सकते हैं। फाइव सीटर कार है ये, और मुझे जैसी ज़रूरत था उस तरह से ये गाड़ी है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं संतुष्ट हूँ Alto k10 से। और अब मैं इसको पर्सनल चढ़ूँगा, उस हिसाब से लिया हूँ। तो यही था दोस्तों आज का हमारे Alto k10 का review. आप लोगों को मुझे ये बताना था कि मैं लेने के लिए सोच रहा था तो ले ही लिया। और, और कुछ इसके बारे में आप लोगों को जानना हो कि <clears throat> Alto k10 के बारे में कुछ और बताइए, तो मैं इसके बारे में आप लोगों को पुनः से वीडियो बनाऊंगा और प्रस्तुत करता रहूँगा। आप लोग बस कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कि इसके बारे में और क्या जानना है। बाकी आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, फिर कभी मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।